नमश्कार आपके साथ मैं हूँ श्विता दुर्पाथी इंडिया 24-7 सबसे तेज रुजान आप तक पहुचा रहा है अलाकि आप ये रुजान नतीजों में भी तब्दील होने लगे और फिलहाल ये करीब करीब साफ हो चुका है कि देश के दिल में क्या है दिली के दिल में क्या है दिली के लोग क्या कुछ चाहते हैं और दिली के लोग फिलाल मोधी मैजिक को ही अपना मानते हैं दिली में बीजेपी प्रचन जीत की तरफ बढ़ रही है लेकिन 70 रूर आम आदमी पार्टी अपने सबसे बुरे प्रदर्शन की तरफ बढ़ रही है लग ऐसा रह ह है कि दिल्ली में केजरिवाल का सूप्रा साफ हो जाएगा तो दस बच चुके हैं रुजहानों में बीजेपी को तीनों MCD में बहुमत मिल चुका है मोदी लहर पर सवार बीजेपी एतिहासिक जीद की तरफ बड़ती नजर आ रही है नतीजों की बात करें तो छे सीटों के नतीजे आ चुके हैं और सभी सीटे बीजेपी के खाते में गई है वहीं आज की सबसे बड़ी स्टोरी अर्विंद केजविवाल है दिली में सत्ता रून आम आदमी पार्टी का सूपड़ा साव हो चुका है आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस में अगर हम दोनों को ही देखें तो कॉंग्रेस तीसरे नमबर पर पहुंच चुकी है आम आदमी पार्टी दूसरे नमबर पर लेकिन वो शायद वादे हवा हवाई हो गए वो विश्वास जो लोगों को था अर्विंद केजरिवाल पर काम को ले करके वो दूर होता हुआ नजर आया क्योंकि हर बार दिल्ली के करीब कम बाकी राजियों के नस्दीक ज्यादा नजर आने लगे थे अर्विंद केजरिवाल और यह माना जा रहा था कि लोगों में गु अर्विन दिकेजरिवाल की इतनी बढ़ चुकी थी कि दिल्ली वालों के सपने दिल्ली वालों से किये वादों को वो भूरते चले गए और इसी का खामियाजा उठाना पड़ा इन चुनावों में क्योंकि BJP को हम देखें तो BJP 10 साल से MCD में थी अलाकि BJP की कामकास से लोग खुश नहीं थे लेकिन अर्विन दिकेजरिवाल की खिलाफ भी जो एंटीन कंविंसी फाक्टर था वो इतना जादा था कि लोगों को लगा कि नहीं मोदी माजिक ही हमारे लिए बहतर है तो फिलाल BJP का साथ देते हुए और BJP पर विश्वास जताते हुए दिल्ली के लोग हार की सुख बुगहट के साथ ही आम आदमी पार्टी में कल है कि आसार भी नजर आ रहा है आम आदमी पार्टी सांसद ने कहा है कि इवियम पर ठीकरा फोड़ना बेकार है एतिहासिक हार के बाद इवियम में गल्ती ना निकाले पार्टी ऐसा होता रहा है और ये भी कहा जा रहा था कि इस बार अगर हारते हैं तो EVM पर ठीक रा फोड़ा जाएगा क्योंकि आपको बताए जिस देर वोटिंग हो रही थी उस दिन भी अर्विंदे केजरिवाल की ओर से कहा गया कि बहुत सारे ऐसे वोटर से जो उनको स्लिप नहीं कर पाए और उस देन भी उन्होंने EVM की गरबड़ी को ही बताया था ये भी कहता अगर हारे तो हम धरना देंगे इस तरीकी कि कहीं न कहीं अर्विंदे केजरिवाल इस प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे थे उनको शायद इस बात का अभास हो गया था कि दिल्ली वाले उ देंगी हो इसको लेकर सरकार ने काम किया और इसको ध्यान में लगते हुए जो नतीजों में तब्दील हो रहे हैं धीरे-धीरे, छेज सीटों पर नतीजे आ चुके हैं, जिसमें बीजेपी नहीं जीत दर्च की हैं, तो पांच एहम बाते जो अब तक चीजें हमें देखने को मिल रही हैं, इसके हिसाब से अगर हम समझने की कोशिश करें, तो शुरुवाती रुजहार में बीजेपी को बढ़त मिलीती और अब तो छे सीटों पर हमें ये नतीजे भी देखने को मिल रहे हैं, तो कॉंग्रेस दूसरे पाइदान पर हैं, फिलाल जो अब लेटेस्ट ट्रेंड आया है, उसके मताबिक कॉंग्रेस तीसरे पाइदान पर दिल्ली वालों की और से, लगातार ये कहा जा रहा था कि नहीं, हमने एक तरह से मैंडेट, वो मैंडेट दिया था दो सार पहले, जो एक नई राजनीती की शुरुवात की तौर पर देखा जा रहा था, तो क्या ये नई राजनीती का भी सूपड़ा साफ है, फिलाल शुर देखे ये चुनाओ जरूर एमसीडी का है, लेकिन दिल्ली में पूरे देश के लोग रहते हैं, और दिल्ली के अंदर जिस तरह आम आदमी पार्टी ने अपनी एरोगेंसी का लेवल बढ़ाया था, बात बात पर मोदी जी के खिलाव बोलना, काम नहीं करना, सिर्फ गई थी, आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के लोगों को उमीद पर जारू फेर दी, तब लोगों को लगने लगा कि सिर्फ और सिर्फ नरंदर मोदी जी की पार्टी, भारती जंता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है, जो अन्राज का भला कर रही तो दिल्ली का भला भी वही कर सकती है आम आदमी पार्टी के लिए ये चिंतन का वक्त है उनको नेतिकता की बहुत दोहाई देने वाली आम आदमी पार्टी को अब और विन केजरिवाल जी को अंदर जो प्रेडाम आये हैं पिछले दस साल से दिल्ली में MCD के अंदर भारती जनता पार्टी सरकार चला र देश और पूरी दिल्ली जानती है इस बात को कि दस साल में MCD में भाजपा ने रश्टाचार का डेंगू चिकन खुनिया और गंदगी काट्डा बनाया लेकिन उसके बाद जिस तरह से चमतकारित जीत भारती जनता पार्टी को मिली है वो इबियम लहर से ही संभव है ये म जो लहर चली थी इबियम की उस लहर को दुबारा भारती जनता पार्टी ने इबियम लहर को दुबारा यहां रिपीट किया है ये आम आदमी पार्टी बहुत छोटी चीज है आम आदमी पार्टी की जीतार बहुत छोटी चीज है लेकिन आजादी की लंबी लड़ाई के बात जो इस देश को संविधान मिला लोकतंत्र मिला अगर लोकतंत्र एबियम से तैं होने लगेगा तो सायद इस देश के अंदर हमारी पूरी आजादी की विरासत संविधान के सारे पन्ने और लोकतंत्र के ऊपर ये खत्रा खड़ा हो चुका है आम आदमी पार्टी अपने सारे चीजों की समिख्षा करेगी लेकिन इस देश के हर नागरिक को इस बात को सोचना है यह जो इबियम लहर चलाई जा रही है इस से इस देश को कैसे आजात किया जाए कैसे सुतंतता संग्राम के जो विरासत है लोकतंतर की उसको कैसे बचाया जाए संबिधान में जो लोकतंतर की मर्यादा है उसको कैसे बचाया जाए और खास तोर से एक नागरिक एक मद्दाता का जो अधिकार है उसको कैसे बचाया जाए ये इस देश को अब सोचना पड़ेगा और आम आदमी पार्टी इन सारे पहलूँ पर प्रेडाम आने के बाद विचार करेगी और उसके बाद अपनी रणने करेगी समय आने पर सब रिलीज हो जाएगा समय आने पर सब कुछ करेंगे देखिए मेरा इतना क्यों कहना है संचेप में कि भारत के जनता पार्टी जिस तरह से एन केन प्रकारेंड से भारत के अंदर लोकतंत्र को खतम करना चाहती है और इबियम के माध्यम से देश में एक तरह के प्रत्यक्ष ताना साही को लाना चाहती है इसके बारे में आम आद्मी पार्टी भी सोचेगी और इस देश के सभी जो देश भक्त सम्विधान को पसंद मानने वाले लोग हैं उनको भी सोचना पड़ेगा और उसकी लड़ाई को सब लोगों को मिल करके आगे आवाज उनको अपिःल कि धी है और लोगोग। झार दो के लोगोगान तो मिल करके बाहे still刊 पारे नहीं सेफ़स्तुं को मिल के जायर ज्यर quéं जाले विएल कDas कि सभाए को सब बनामे देशिवार